Kaise hain aap Sab? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे और welcome है आप सभी का आज की इस वीडियो में। बात करेंगे मार्केट की, bitcoin की, और इवनिंग में आज सीपीआई डेटा आ गया। 4.1% एक्सपेक्टेड था, लेकिन उससे भी डेटा कम आया और जो डेटा आया वो आया 4%। 4%, 4.1% ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है दोनों के अंदर। और यही एक रीज़न, एक जो कहते हैं ना, जब सीपीआई डेटा आता है उस टाइम पे वॉलेटिलिटी दिखती है और वही वॉलेटिलिटी दिखी bitcoin की। अगर हम देखें तो 25,400 तक के हाई लगाए और जैसा हमने डिस्कस कर लिया था इवनिंग में ही कि भैया ट्रैप में मत फंसिएगा, क्योंकि पहले से ही bitcoin पंप कर रहा था, सीपीआई डेटा आने से पहले ही पंप कर रहा था, है ना। और ऐसा होता नहीं है कि भैया मार्केट इतना इजीली आपको क्लू दे दे कि भैया मैं पंप कर रहा हूँ, मेरे में आप लॉन्ग की पोजीशन लगा लीजिए। तो मार्केट के भैया बहुत से रंग हैं, बहुत सारे रंग हैं और बहुत ज़रूरी होता है कि मार्केट को समझना, साइकोलॉजी बहुत ज़रूरी होती है। ज़रूरी नहीं है कि जैसा दिख रहा है वैसा ही हो। पंप हुआ 25,400 तक के हाई लगाए, लेकिन जैसा हमने डिस्कस किया था पच्चीस हज़ार, छब्बीस हज़ार चार सौ तक के हाई लगाने के बाद 25,700 तक के लो भी लगा दिए, लिक्विडेट कर दिया जो यहाँ पे लॉन्ग कर रहे थे, इन पोजीशंस के ऊपर लॉन्ग कर रहे थे, है ना, हाई लेवरेज के साथ। तो ये होता है मार्केट का गेम और इसको समझना बहुत ज़रूरी होता है। नो डाउट सीपीआई डेटा कम आया है, लेकिन पंप हो सकता है bitcoin में, लेकिन भैया एक लम्हा ही काफ़ी होता है पैसा गंवाने के लिए। और ज़रूरी नहीं है कि पंप उसी टाइम आए, पहले डंप आ सकता है, उसके बाद पंप आ सकता है, कुछ घंटों के बाद आ सकता है, है ना। तो वेट करना पड़ता है, समझना पड़ता है और पैसा गंवाने के लिए वही एक लम्हा काफ़ी होता है और वही चीज़ हुई है यहाँ पे। तो सीपीआई डेटा तो आ गया, लेकिन अभी भी कहते हैं ना कि भैया वॉलेटिलिटी वाला जो टाइम है वो गया नहीं है। क्यों? क्योंकि कल रात ठीक इसी टाइम है ना, यानी 11:30 के ऊपर कल रात क्या आएगा, Fomc का डिसीजन आएगा। तैयार रहिएगा और बहुत ज़रूरी है। और इस बार Fomc का डिसीजन अगर हम देखें तो फिर से सीपीआई कम आया है, तो इंटरेस्ट रेट बढ़ाने का कोई मतलब नहीं है। जो दो पिछले दो महीने से 25 बीपीएस हम देख रहे हैं, वही नंबर आ सकता है इस बार भी, है ना। और कल भी यही गेम हो सकता है जो आज हुआ है, ठीक है। हो सकता है bitcoin सुबह तक, मॉर्निंग तक, क्योंकि डेली क्लोजिंग से पहले गेम हो जाता है मार्केट के अंदर, और गेम होगा अगले 24 घंटे भी, क्योंकि जब तक Fomc का डिसीजन नहीं आएगा मार्केट में वॉलेटिलिटी रहेगी।
तो कहते हैं कि आने वाला जो टाइम है वो ऐसा टाइम होने वाला है जब एक bitcoin जिसके पास होगा वो कहीं ना कहीं एक वेल्दी पर्सन होगा, है ना। अब आने वाला टाइम ही बताएगा कि bitcoin की कीमतें कहाँ तक जाती हैं, bitcoin का प्राइस कहाँ तक जाता है और कितने भाव आसमान को छूते हैं bitcoin के, ये देखना ज़रूरी है। लेकिन अगर ऐसा होता है तो भैया एक bitcoin की कीमत, जिसके पास एक bitcoin होगा वो कहीं ना कहीं, कहते हैं ना कि एक मार्केट के अंदर एक bitcoin जिसके पास हो, आने वाला टाइम ऐसा होगा कि वो कहीं ना कहीं मार्केट का किंग कहलाएगा एक तरह से। अगर bitcoin की वैल्यू बिल्कुल आसमान पे जाती है, करोड़ों की वैल्यू हिट करता है तो। अब Binance भी कुछ ऐसा ही कर रहा है, आपके लिए ऑफर लेके आया है the return of bitcoin button. एक bitcoin बटन अगर आप Binance एक्सचेंज को यूज़ करते हैं, ठीक है, नहीं तो Binance के आप जो है ऑफिशियल Twitter पे अगर जाएंगे, one bitcoin one button one winner. इस bitcoin बटन को आपको प्रेस करना है और when the timer runs out it's game over, last person to click the button wins. और एक तरह से जो है इस बटन को आपको बस क्लिक करना है और कुछ भी नहीं करना, प्रेस करना है और आपको क्या मिल सकता है, विन वन bitcoin. एक bitcoin जीतने का जो मौका है वो यहाँ पे दे रहा है Binance. और एक bitcoin की कीमत आज की डेट में ही बहुत अच्छी है, नो डाउट लाखों की कीमत है, है ना। अपने लोवेस्ट लेवल पे है bitcoin, सत्तर हज़ार से नीचे चल रहा है बहुत, लेकिन फिर भी अभी भी लाखों में वैल्यू आती है bitcoin की। तो एक bitcoin जीतने का मौका यहाँ पे Binance दे रहा है इस bitcoin बटन के ज़रिए। और जहाँ तक हम बात करें, एक लाख लोगों ने इस बटन को प्रेस कर लिया है, ठीक है, क्लिक कर लिया है, one lakh click in just twenty four hours. तो ये एक बहुत बड़ी बात है कि विन वन bitcoin एंड आपको इतना बड़ा जो है यहाँ पे मौका मिल रहा है। लेकिन कहते हैं ना कि एक ही, इतने सारे क्लिक तो हो रहे हैं, लेकिन किसी एक को ही मिलेगा एक bitcoin. तो नेक्स्ट हम बात करेंगे Binance के लॉन्च पूल के बारे में। एक नया प्रोजेक्ट यहाँ पे लाने की तैयारी में दिख रहा है Binance और अनाउंसमेंट कर दिया, और ये है Mav protocol, M A V coin भी आप इसको बोल सकते हो। मैव प्रोटोकॉल, आप इसको Maverick, Maverick protocol is a DeFi infrastructure provider focused on increasing industry efficiency powered by Maverick A M M. तो एक तरह से जो डीफाई इंफ्रास्ट्रक्चर की जहाँ तक हम बात करते हैं, ठीक है, उससे रिलेटेड ये कॉइन और Binance इसको अपने लॉन्च पूल से लेके आ रहा है। आपको पता है जितने Binance के लॉन्च पैड से, लॉन्च पूल से कॉइन आए हैं, स्पेस आईडी की बात करूं, आर्बिट्रम की बात करूं, सुई की बात करूं, ये पंप तो हुए हैं और अब डंप भी हो रहे हैं सभी मार्केट के साथ साथ। तो एक मौका यहाँ पे Binance कमाई का फिर से दे रहा है, ठीक है, नो डाउट Farm M A V by staking. उसी तरह जिस तरह आ, पहले जितने प्रोजेक्ट आए हैं आप फार्मिंग कर सकते हो, आपको बी एन बी चाहिए और टी यू एस डी चाहिए, ठीक है। तो M A V coin Binance के ऊपर, तो अगर मैं इसके फार्मिंग पीरियड की बात करता हूँ, ठीक है, वो काफ़ी लंबा है। फार्मिंग पीरियड होता है फोर्टीन जून, ठीक है, यानी कल से स्टार्ट होगा और कब तक चलेगा ये, एट्थ ऑफ जुलाई तक चलेगा, ठीक है। तो आठ जुलाई तक फार्मिंग कर सकते हैं और उसके बाद डेफिनेटली ये प्रोजेक्ट जो है जुलाई की स्टार्टिंग में, सेकंड वीक में जो है जुलाई के आपको Binance के ऊपर देखने को मिल जाएगा। MAV coin आ रहा है Binance के ऊपर। नेक्स्ट अपडेट आ रही है crypto डॉट कॉम की तरफ से। New Pairs ऐड किए गए हैं crypto डॉट कॉम ऐप के ऊपर और कौन-कौन से कॉइन्स के अंदर वो पेयर्स हैं अगर हम देखें, R D N T, Radiant Protocol, Alchemy Pay, A C H, डार, Floki Inu, Z R X trading pair are now available in the crypto dot com app. तो आप जो है ट्रेडिंग कर सकते हो, ठीक है, विद इथीरियम नाउ इन सभी कॉइन्स के अंदर crypto डॉट कॉम के ऊपर। और लास्ट एंड फाइनल अपडेट है bitgert की तरफ से। Now B Rise holder on Gate I O can stake B Rise. तो गेट आईओ, कू कॉइन और हुआवी के साथ बात चल रही थी, स्टेकिंग की अपडेट आई थी और अब यहाँ पे गेट आईओ पे आप स्टेकिंग का मज़ा ले सकते हैं। Enjoy fifty percent A P R with B Rise, तो बहुत बड़ी बात है। एनुअलाइज्ड रिटर्न की अगर बात करें, ठीक है, तो स्टेकिंग जो है स्टार्ट हो चुकी है गेट आईओ के ऊपर बी राइज की। और ये थी आज की कुछ अपडेट्स, बाकी अपडेट कल मॉर्निंग में कवर करेंगे, ठीक है। और वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। कोई भी crypto में इन्वेस्ट कर रहे हैं हमेशा अपनी रिसर्च करें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।